अभी हम मौजूद हैं बिहार के siwan ज़िले में और यहाँ से आपको कुछ ऐसी सच्चाई दिखाने वाले हैं जिसे देखकर आप सरकार पर सवाल आप भी उठाएंगे, हम तो उठा ही रहे हैं, क्योंकि सरकार कहती है कि हम उन्नीस लाख रोजगार देंगे। चुनाव से पहले नीतीश कुमार जी का ऐलान था कि हमारी पार्टी जीतती है, बिहार में हमारी सरकार बनती है तो उन्नीस लाख रोजगार दिया जाएगा। लेकिन हम आपको बता दें कि बिहार में जितने रोजगार के पॉइंट अभी भी हैं, अगर उसको पुनः चालू करवा दिया जाए सिर्फ, तो बिहार में बहुत रोजगार मिल जाएगा। अब आइए आपको ले चलते हैं, एगो चीनी मिल है। बिहार में बहुत सारे चीनी मिल थे जो बंद हो चुके हैं, लेकिन आपको हम दिखाते हैं एक चीनी मिल जहां पर अब बड़ा बड़ा पेड़ है, जंगल है। देख सकते हैं कि स्थिति क्या है यहाँ की। अगर इसको चालू करवा दिया जाए तो पुनः बिहार में रोजगार बहुत बड़े पॉइंट आपको खुल जाएंगे रोजगार के। चलो देख सकते हैं कि हमारे पीछे यह बड़ा सा जो गोदाम दिख रहा है यह चीनी मिल है। और इधर लेके आइए, है नहीं था, अभी नहीं है, पहले यहाँ पर हजारों लाखों की संख्या में लोग काम करते थे, लोगों के पास रोजगार हुआ करता था इस चीनी मिल के माध्यम से। लेकिन पता नहीं क्यों बिहार में आखिर इतनी ज़्यादा संपत्ति कहाँ से आ गई सरकार के पास, कहाँ से सोच आ गई कि इन चीनी मिलों को बंद करना पड़ा। सरकार चाहे तो आज भी इनको साफ सफाई करवा करके चालू करवा सकती है। आप देख सकते हैं हमारे सामने जो है यह चीनी मिल है। यहाँ पर से अगर चालू करवा दिया जाए तो हजारों नहीं लाखों की संख्या में रोजगार मिलेंगे बिहार में। जितने भी चीनी मिल है, जितने बंद हुए हैं, अगर सबको चालू करवा दिया जाए तो बिहार में लाखों की संख्या में रोजगार मिलेंगे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि क्या बिहार सरकार चाहती है कि लोगों को रोजगार मिले? चुनाव से पहले जो सरकार उन्नीस लाख रोजगार देने का वादा करती है, वही सरकार अगर चाहे तो सच में लाखों की संख्या में रोजगार दे सकती है। लेकिन अगर चाहे तब ना। सिर्फ जुमलाबाजी किया गया है बिहार के लोगों के साथ। बिहार के लोगों के साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है। मैं बार बार यह चिल्ला कर आपको बताना चाहता हूं कि बिहार के लोगों के साथ धोखा हुआ है और इसका जीता जागता उदाहरण है यह चीनी मिल। चाहे सरकार तो इसको चालू करवाए, अगर सरकार के नज़र में है कि बिहार में रोजगार देना है, गरीबों से गरीबी हटाना है, तब जाके इसमें रोजगार दिया जाए, अच्छे अच्छे लोगों को काम दिया जाए, ताकि बिहार का विकास तेज़ी से बढ़े और रोजगार भी मिले। बिहार के लोग, आपको बता दूं, बिहार के लोग बाहर जाते हैं कमाने के लिए, जानते हैं कितना रुपए पे? आठ हज़ार पे, दस हज़ार पे उनको जाते हैं। उसके बाद उनको जलील किया जाता है बिहार के बाहर, दिल्ली, मुंबई, कहीं भी जाते हैं, कोलकाता, बिहार के लोगों को जलील करके वहाँ भगाया जाता है। बिहार के लोग मजबूर हैं, फिर भी लोगों की बात सुनते हुए उनको अपने परिवार चलाने के लिए आठ हज़ार दस हज़ार की नौकरी करनी पड़ती है, गाली खानी पड़ती है। बिहारी नाम का जो शब्द है वह लोगों के लिए गाली बन चुका है बिहार के बाहर।
बिहार के लोग लात जूता खाते हुए आठ दस हज़ार की जॉब के लिए बिहार के बाहर जाते हैं और बिहार के मुख्यमंत्री आपको शर्म आनी चाहिए कि आप रोजगार नहीं दे पा रहे हैं। रोजगार के पॉइंट होते हुए बिहार में अगर चाहा जाए तो लाखों की संख्या में यहाँ पर रोजगार दिया जा सकता है, लेकिन नहीं, आप आप सिर्फ और सिर्फ जुमलाबाजी किए हैं। हम मैं चिल्ला कर कहूँगा कि आपने जुमलाबाजी किया है, जुमलाबाजी किया है, जुमलाबाजी किया है, बिहार के लोगों के साथ धोखा किया है आपने। अगर आपके नज़र में है या वीडियो लगे कि आपको मुख्यमंत्री तक पहुंचाने का प्रयास करिएगा, आपसे रिक्वेस्ट करेंगे शेयर करिए ताकि मुख्यमंत्री जी की आंखें जो बंद हो चुकी हैं वो आंखें खुले और जो रोजगार के पॉइंट अभी दिख रहे हैं बिहार में, और नहीं तो ज़्यादा फैक्ट्री बनवाना चाहिए बिहार में, लेकिन नहीं बन रहे जो पुराने हैं कम से कम उसे तो चालू करवा दीजिए साहेब। आपके तरह लोग तो यहाँ नहीं है कि आठ दस हज़ार पे बाहर जाके काम कर रहे हैं। आप तो एसी में जाते हैं, जब आपके मुख्यमंत्री जी आप तो रास्ते से जाते हैं तो पूरा रोड को बंद करवा दिया जाता है कि मुख्यमंत्री जा रहे हैं। करवाना भी चाहिए भाई, मुख्यमंत्री हैं। लेकिन मैं साहब आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा मुख्यमंत्री जी, विधायक जी, कि आप लोग भी इसको सदन में उठाइए ताकि यह सब जो रोजगार पॉइंट बंद हुए हैं, चीनी मिल जो बंद हो गया है, जहां पर हजारों लाखों की संख्या में रोजगार मिल सकता है, यह चालू हो और बिहार के लोगों का विकास हो सके, बिहार का विकास हो सके और बिहार में जो बेरोजगारी का सबसे बड़ा सवाल है, बेरोजगारी दूर हो सके। बस यही कहूँगा कि बिहार की सच्चाई है, आपको मैंने दिखाने का प्रयास किया। अगर लगे कि मैंने अपने आपके हक की लड़ाई लड़ी यहाँ आकर के, आपके लिए मैंने आवाज़ उठाया, आपको दिखाया, तो आप सबकी यह जिम्मेदारी है कि इस वीडियो को प्लीज़ शेयर करिएगा और ताकि इसलिए शेयर करिएगा ताकि नेताओं तक पहुँचे, कम से कम नेताओं की आंखें बंद हो चुकी हैं, नेता सिर्फ अपने लिए जी रहे हैं बिहार में। सबको नहीं मैं बोल रहा हूँ, लेकिन ज़्यादातर नेता सिर्फ अपने लिए सोच नहीं रहा है कोई कि रोजगार हमें देना चाहिए है, जबकि आपको घर से तो देना नहीं है, आपको इसको सिर्फ रिपेयर करवा करके चालू करवा देना है। बस आखिर मैं यही कहूँगा, वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करके आपकी क्या राय है इन चीनी मिलों को बंद होने के कारण क्या है और क्या पुनः चालू होना चाहिए, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर पहली बार तो subscribe कर लीजिएगा। सच्चाई की आवाज़ मैं उठाता रहा हूँ, आपकी आवाज़ उठाता रहा हूँ। और आखिर मैं यही कहूँगा कि बिहार के एक ख़राब चीनी मिल की, बंद चीनी मिल की ख़राब स्थिति को दिखाते हुए कैमरामैन शुभम मिश्रा के साथ मैं भाई कुमार, जय हिंद।